हलो दोस्तों मैं हूँ जैस्क्मार साहू आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल आज मेरा महित का आपका पहला वीडियो है आज से मैं महित का गड़ित का मतलब गड़ित कक्छा दस्वी का स्टार्ट कर रहा हूं यह मेरा पहला वीडियो है कक्छा दस्वी के गड़ित का तो आज हम सबसे लाश्ट चप्टर देखेंगे वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कीजिएगा और वीडियो को सेर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ ताकि सभी को इसका नालेज ग्यान मिल सके ठीक वीडियो आपको तो लाइक ज़वर कीजिएगा इसके इसाब से मैं आगे चेप्टर भी आपको कराऊंगा तो देखिए आज का हमारा पहला वीडियो में है आपका आखड़ो का विश्लेसर क्या है मारा टोपिक है आखड़ो का विश्लेसर आपके कक्छा दस्वी के गड़ी का लास्ट चेप हम चर्चा केवल आपके परिच्छा से संब्धि जितने महतवपूर कोश्चन रहेंगे उसी टाइप के हम कोश्चन हल करेंगे तो पर चौट चर्चा करेंगे क्या पास टाइम कम है क्योंकि परिच्छा आने वाला है 15 अपरेल से तो इसके लिए हम इसको छोटे से छोटे तरीके से देखते हैं मदब छोटा से छोटा विडियो बना कर आपको पूरा जानकारी देने की कोशिस की जाएगी अब देखे क्या है आपका आखड़ो का विसलेसर के चिप्टर में अध्याय में हम तीन चीज पढ़ेंगे पहला समांतर माध्य दूसरा माध्य का तिसरा समांतर माध्य क्या होता है तो मैं आपको अता दूँँ आपने पहले कख्षाओं में कभी पढ़ा होगा आउसत क्या पढ़ा होगा आउसत होता है उसी को समांतर माध्य बोला जाता है जैसे हम उदारव के लिए देखें तो मानलो एक दो तीन चार पांच कोई संख्याय है सब से पहले इस सध्याए का यह नाम है ऑख्ड़ों का विसलेसर को बीक्रा मतलब शंख्या कोई की संख्या होक्ग विस लेसर मतलब कंकी बारे में गड़ना करना और इंगे आएंगे ही, तो माल लेजिए समाजतर माज़ दे क्या होता है, धांस देखें, एक से पाँस तक कोई संख्या है, तो इन पाचों संख्याओं को हम जोड देंगे, तो क्या आएगा, उन धन, दो धन, तीन, धन, चार, धन, पाँच, अब एक इतनी संख्या हैं इसको गिनोंग ये इसका आउसत है ठीक यह है इसका आउसत तो आउसत इस प्रडार से निकला जाता है मतलब स्वांतर माध्या आपका यह होता है ठीक मतलब बीच का माध्या आप बोल सकते हैं या फिर जितनी संख्याएं होती है उन सभी संख्याओं का योग समांतर माध्या बराबर क्या हो बट्टा प्रिच्छडों की संख्या प्रिच्छडों की संख्या जी जो समांतर माध्य का सुत्र होता है नार्मल सुत्र देखे तो प्रिच्छडों का योग बट्टा प्रिच्छडों की संख्या मतलब प्रिच्छड मतलब जोग आपके दिये रहेंगे उन सभी का योग मतल सभी का जोर योटता परेचाड़ की संक्या जैसे आपको एपाला पोच्चन हाजाएगा समांतर मांध्य ग्याद करो समांतर मांध्य तो आपका इस से ग्याद करेंगे इस टनि माद करेंगे इसको हम डिटेल से और देखित तो देखे जो तु रहा आपका यह जो सूत्र है इसको हम फार्मूला रूप में लिखें तो इसको बोला जाता है प्रेच्छणों का योग मतलब समेशन प्रेचणों का योग मतलब होता है आपका समेशन F कुछ भी आप बोल सकते हैं F, AX कुछ भी बोल सकते हैं X भी लिखा रहता है कही कही ठीक समेशन X बठा N यह जो चीन है आपका इसको बोला जाता है समेशन इस चीन को समेशन समेशन का मतलब होता है आपका इचीन का मतलब होता है योग ठीक तो समेशन एक्स मतलब प्रेचणों का योग और एन मतलब प्रेचणों की संख्या तो इसका सुत्र होता है समांतर माध्य का समेशन एक्स पटा एन यह आपका सुत्र होता है इसको आप उतार सकते हैं वीडियो प्यूश करते पर अब देखें मानले जी आपके पास में एक उदार बता दिया कि एक से दस तक की संख्याओं का समांतर माध्य ग्याद करो कि इस चेप्टर से आपके इस अध्यास से आपके कोश्चन दो नूमबर शाविशत दूसरा चानवर इसना इसलैंस से चोटे और में बन सकते हैं जैसे समय ज़र करो तो आप प्रatin है करोगी तुर कर सकते हैं को देखके एक से दस्तकी संख्यां क्या होती है 12 तिन चार पांच ठीक 6 इस प्रकार समांतर माध्य बराबर क्या होता है आपका प्रेच्छन कायोग बटा प्रेच्छन उक्संख्या इसको भी लिख सकते हैं या फिर इसको न लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं समेशन एक्स बटाएं इसको भी आप डारेक्ट यहां लिख सकते हैं समांतर माध्य बराबर सम सम्मेंटाइव 5 20 तुछ मैं इसको नहीं लिख सकते हैं मैं डारेक्ट की इसका कर ंढ क्या हुआ सम्मेंटाइव क्या होता हैं सब का जोड तो सब को जोड दिजी एग क्लिकणी सब्सक्राइव है इतनी संख्buster शेवां सूगा सब्हीं को जोर दिये हम तो तो 2 एक तीन 3 तीन 6 6 4 10 10 5 15 15 15 26 27 28 28 28 आपके कितने हुगे 36 36 39 45 45 55 55 बट्टा 20 ठीक 55 बट्टा 10 जब इसको आप डिवाइड देंगे तो आएगा मनला भाग देंगे तो प्रिछारों की संख्या ठीक यह होता है आपका समांतर माध्या इसको आप रिचेल से उतार सकते हैं वीडियों के मैं इसको मिटा रहा हूं या फिर आप बैक करके फिर से देख सकते हैं आपको अच्छे से न समझाया हो तो ठीक अब हम देखते हैं दुस्ता साधारत करी का से अभी इसके यह भी बड़े पोस्टन हम देखेंगे पहले आपको छोटे-छोटे करा रहे हैं पिक उसके बाद आपको बताता हूं किया होता है माधीका क्या होता है थी person संख्याओं चैब तो माधिका मतलब होता है इन पांचों संख्याओं में मद्य का पद कौन सा है मद्य का पद मनलब बीच का पद कौन में दकी इसको आप कैसे जानेंगे तो देखिए इसको आपके संख्यां को गिनेंगे कितने संख्या हैं एक डो तीन चार पांच तो पांच उसके बाद प्लस एक कर देंगे बटा दो कितने हो गए 6 बटा दो बराबर तीर मतलब तीसरे नंबर की जो संख्या है वो क्या है आपके आपके तीसरे नंबर की संख्या है माधिका इसकी ठीक इस टाइप से माधिका ग्याद करते हैं तो यह माधिका का नार्मल सुत्र देखें यहां 3 4 5 5 मतलब क्या होता है पांच बोलते हैं विसम संख्या क्या बोलते हैं विसम संख्या तो जब आपकी संख्या विसम हो तो माधिका ग्याद करने का सुत्र होता है आपका एन बाइटू मार्धिका बराबर एन बाइटू मार्धिका आपका होता है एन बाइटू मार्धिका आपका होता है एन बाइटू मार्धिका जब संख्या विसम हो जैसे एक से पांच तक की संख्या क्या हो जाएगी विसम संख्या है एक दो तीन चार पांच संख्या कितनी है पाच पाच वी समसंख्या यहां एन क्या है आपका एन है आपके पदों की संख्या पदों की संख्या मतलब जितने भी पद दिये हैं उन सब की संख्या आपका है अब यदि हम देखें यहां एक से पांस तक मैंने दिया अब यदि हम देखें आपके और संख्या जैसे हम संख्याइं है एक दो तीन चार पांट शै कितनी संख्या है चैसे संख्या है मतलब शैक्या है आपका संख्या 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 है मतलब मध्यपद होता है तो इसमें आपके देखिए 6 और 8 के बीच में होगा क्योंकि 6 के इधार आपके दो संख्या है तो माधिका चैया है हम नारमद देखें तो बोल सकते हैं लेकिन हम इसको ज़ियाद कैसे करेंगे इसको देखे शह संखिया है तो आप क्या करोगे इसका सुतर颁फ का जब इनजब्सन ग्याबर इनजब्सन संख्या हो कि एनजब्सन माधिका कैसे ग्याद करते हैं आपको माधिका का सुत्र होता है आपका n by 2 n by 2 आपद plus n by 2 plus 1 n by 2 plus 1 मापद बट्टा में आपका होता है 2 यह सुत्र होता है आपका जब n कमान मतलब पदों की संख्या सम हो और यहाँ ए कब सुत्र है जब n बराबर भी सम हो तब के लिए यहाँ आपके 6 संख्याओं दिये गए है ठीक n by 2 मतलब पदों की संख्याओn है ठीक, आपका मतलब 6 आएगा यहाँ, तो क्या होगा, 6 बट्टा 2, 6 बट्टा 2 होगा, इसके जिगा पर, n बाइ 2 आपके जिगा पर, प्लस क्या करेंगे, प्लस कर दिए, अब n बाइ 2, n बाइ 2 मतलब 6 बट्टा 2, प्लस 1, प्लस 1 मतलब धनवान है, यह होगी आपका 3 प्लस 1, तीन धन, तीन प्लस 1, बट्टा 2, यहाँ क्या हो जाएगा, वापके लिख लिदिएगा, ठीक, वापके, लिख सकते हैं, तो यहाँ, क्या होगा यहाँ, तीसरा प्द और 3 प्लस 1 वापक, मतलब, देखिए, इसको आप उतार सकते हैं नोट में, मैं यहाँ, जग देखेंगा सो देखें सी कि लुद्स प्लस मेंमें और बार ग्रह्म-प्लe summatat यहां से हो जाएगा अचुर्फ मेरा Department क्या है यहां प् Columbus एह उस के बाद में मटों से संस्व्य साने można चारवां यहीं होगा हों सिंधंध करेंगे तो 4 मंदब 4 चारवापद क्या है गया समस्राइण 2 बटा दो तिसरा पद प्लस चवथा पद बटा दो तो क्या करेंगे अब इसको जोड़ दीजिए आठ छे चवदा बटा दो कितना आजाएगा आपका दो एकम दो दो सत्य चवदा मतलब यहां क्या आजाएगा साथ तो इसकी माधिका क्या हो जाएगी संख्या की 2,3,6,8,10,11 इसकी माधिका क्या हो जाएगी साथ बोलेगा आपको कि संख्या की माधिका ग्याद करो तो माधिका हो जाएगी साथ तो ए ठीक इस सुत्र से ग्याद किया जाता है यह अपकी माधिका साधारभासा में इसको आप इसे आपने सब्दों में भी लिख सकते हैं यह सब मंदोड़ कोष्चर से इसके कोष्चर में चोर्च में यह विद्यासि deux यह था आपके माधी क्या. अब हम देखते हैं, आपके ब quickest है कि इसरा तप हमारा है बहुलक आपका यहां बहुलक तो बहुलक देखते हैं क्या होता है बहुलक मतलब होता है आपका सबसे ज्यादा बार मानद संख्या आपकी 2, 3, 2, 6, 8, 3, 2, 4, 5, 7 बोल देगा इसका बहुलग याद करो ठीक बहुलग याद करो बहुलग याद करो धारण से ही समझने में ज़्यादा अच्छा राता है मैं तो बहुलग का मतलब मैं आपको धारण से समझा रहा हूँ यापका फॉस्चा है माल लेजिए क्या हो गया 2, 3, 2, 6, 8, 3, 2, 4, 5, 7 बहुलग याद करो तो बहुलग आपका इसे गयाद कर सकते हैं बहुलग का मतलब होता है सबसे ज़्यादा बार जो आया हो क्या होता है बहुलग का नार्मल मतलब समझे तो हम उता है बहुलत का मतरब जो सबसे ज्यादा बार आया हो मतलब सबसे ज्यादा बार एहां क्या आया है तोnin कितने बार आया है एक दो तीन कितने बार आया domest capable नों क् μथा कौल कि इस चया आध में ट भी def I F कितने बार आया है एक बार उसके बाद आपके क्या हो गए आठ आठ कितने बार आया है एक बार आठ आपका आया है एक बार उसके बाद आपके क्या हो गए तीन गिन लिए दो गिन लिए चार चार में लिए हैं चार भी आपका एक बार आया है देख सकते हैं पांच भी एक ब सबसे ज्यादा बार क्या आया हैra 2 वह भी कितने बार आया है TIN आया हैां आइकпа A Со मथ्योद के लिए के लिए तो कि तो नहीं करें आपके समझाने के लिए तो डिरेक्टाप एंसर में लिख सकते हैं उत्तर में कि इसका बवलक दो है बवलक का मतलब ही होता है जो सबसे ज्यादा बाराया हो ठीक यह था हमारा नार्मल आपको समझाने का तरीका अब हम देखते हैं कि समास्तर मांधम आधी क्या हो बवलक को हम याद कैसे करेंगे बड़े कोस्चन हो में ठीक आपको ज्यादा डीटेल विस्तार से इसको नहीं समझाया जा रहा है आपको शुरू से वाकरों का विसलेसर में स सबसे पहले आपको समझाना पढ़ता क्या होता है क्यों इसकी हम इसका उप्योग करते हैं किस प्रकार करते हैं हैं समझाने से वीडियो लंब होगा होगा और आपका ज्यादा दिन नइक हम अभी से दितेल से नहीं है कुछिच्चन में ठीक मतलब आपके पेपर में पैच्छा में जो आ सकते हैं उसके एक वोडिंग तो क्या होता है समांतर माध्य हम एक एक्जामपर लेते हैं उदारब देखें हैं आपका लिखा हुआ है निम्ना आकड़ों की समांतर माध्य ग्याद करो मैंने आपको बताया दस से 20 20 से 30 340 चलिस से 50 50 से साथ उसके बाद आपकी दिया है बारंबड़ता का मतलब होता है 0 से 10 तक की संख्य चार बार है 10 से 20 तक कि संख्य चार बार है 20 से 30 तक कि संख्य दस बार तो आप इसका समाथा माध्यजा कैसे ज्याद करेंगे उसको इसके आप उसके बाद आप traction वर्गंपराल मुरूलिता मध्यमान मध्यमान क्या होता है मैं आपको बताऊंगा वरगंतराल आपका दिया है जो कोस्चन में दिया है उसी को मैं लिख रहा हूँ आपका 0-10, 10-20, 20-30, 30-40, 40-50, 50-60 आपका दिया हुआ है को जब यह सारे आपके वर्ग अंतराल है उसके बाद बारमबर्ता क्या दिया है 4 6 10 7 3 2 तो 4 6 10 7 3 2 यह आपके बारमबर्ता है यह तो सारे आपको कोश्चन में दिये गए हैं आप इसको चार्ट अच्छे से बना लिजिए गा थिक बारंबर्ता को एप से दर्साते हैं मध्यमान को एक से दर्साते हैं ठीक मतलब दर्साते हैं आप किसी से भी दर्सा सकते हैं कोई दिकत नहीं है लेकिन नार्मल तर पर इसी से दर्साया जाता है ठीक अब हम देखे मध्यमान क्या होता है तो मध्यमान इन दोनों के बीच का मान होता है इन दोनों के बीच का मान मतलब वर्गंतराल के बीच के मान को हम बोलते हैं मध्यमान वर्गंतराल के बीच के मान हम कैसे ग्याद करेंगे तो ऐसे ग्याद कर सकते हैं आप देखिए इन दोनों को जोड़ दीजिए बटटा दो बटा दो बराबर 5 5 पे हां मद्यमान आप क्या लिखेंगे 5 सबसे पहले आपका अपसो पांच उसके बाद क्या लिखाएगा 10-20, 10-20 तक की बीच का मध्यमान के आएगा 10-20 बटा 2, मतलब 30 बटा 2, तो कितना आएगा? 15, अब देख के भी बोल सकते हैं, 10-20 तक की संख्या कों है? तो 15 है, आपका 10-20, 5-25, 15-25, तो 10-20 तक की संख्या 15 है आगे देखें तो 20-30 तक का मध्यमान आपका 25 हो जाएगा 30-40 तक का 35 हो जाएगा इसी प्रकार से आप निकाल सकते हैं आपको ना आये तो इन दोनों को जोर दीजिए उसके बाद 2 से भाग दे दीजिए तो आपका आजाएगा 40-50 तक की बात करें आपका 45 हो जाएगा उसके तो देखिए अब हम आगे देखते हैं आपका मध्यमान हम निकाल लिए मध्यमान क्या होता है आपको समझा गया होगा इसके बाद यहां देखिए आपको बगल में एक और चार्ड बनाना है यहां मेरे को जगा नहीं है जिसके वज़ा से मैं यहां उस चार्ड को बना रहा तो यहां पांच चको आपका क्या हो जाएगा बीस पांच चको आपका बीस फिर 15 चिक का नब्बे 25 दहम धाई सव आपका इसको आप अच्छे से लिख सकते हैं देखिए 25 दहम धाई सव उसके बाद आपका 35 सत्य तो साथ पना 35 आपका हो गया इन दोनों का इन सभी का मल्टि लाइक करना है तो आपका साथ पना 35 हो गया तीन साथ यह एकीस एकीस तीन चोवीश अपका उसके बाद 45 तीया पंद्रह चारतीया बारह अब एक तेरह उसके बाद हम देखिए तो पच्छपंद दूना आपका होता है 110 यह देखिए आपको ऐसे मल्टिप्लाई करना है मतल पीछे जो यहां आएगा उसको आपको समेशन लगाना है समेशन एफेक्स करके इन सभी को जोड़ देना है जोड़ने के बाद आपका आएगा पांच पांच दस तसका जीरो आपका हसील बचा एक आगे देखिए तुनाव दो ग्यारा ग्यारा पांच शोला चार बीस तिन दमें आए आट सह पाचास जोड़ सकते हैं 5-5-10-10 का 0-9-11-11-11-11-11-11-14-24-23-23-23-24-25-22-24-22-26-23-22-Eit यहां अब हम 20 भाराम बार्ता को भी यहां जोड़ेंगे आप तो समेशन यहां भी लगाएंगे जोड़ समेशन का मतलब होता है आपका योग मतलब जोड़ तो आगे हम देखें तो 6 410 10 10 20 20 27 27 2723 32 32 2 इसको श्रोड़ सकते हैं इस टाइप से आपका समेशन एफ निकल गया, आप समांतर माध्य का आपका सूत्र होता है, समांतर माध्य बराबर आपका होता है, समेशन एफ एक्स बटा समेशन एफ, क्या होता है, समेशन एफ एक्स बटा समेशन एक्स, समेशन एफ एक्स आपका कितना निकला, 850 बटा सम बाग देकर जैसे भी आपको काटने आता होगा इसको काटकर आप निकाल सकते हैं जैसे हम आपको काटने के लिए देखुए तो यहां देखिए चार से हम काट देते हैं चार दूना आठ चार से निकी जायगा दो से काठे तो दो सोला दूना 322 उसके बाद आपका हाज आएगा यहां दो चक को आठ दो सत्ते चेवुदः दो पच्चे दस खीक दो पंचे दस आपका दो चार सो पच्छत्त से इसको हम भाग दें तो 16, 32, 15 बच्चा आपका 155, 16 नमा 144, उसके बाद आपके बच्चे 11, 16, 110, 29.5 आप इसको किसी भी टाइप से डिवाइड दे सकते हैं, आप जैसे भी इसको जानते हैं काटने वैसे काट सकते हैं, भाग दे सकते हैं, आपका एंसर आएगा 29.5, मतलब 29.5, यह आपका हो जाएगा उत्तर, यह आपका आजाएगा समांतर माध्य, क्या आएगा समांतर माध्य, मतलब उत्तर हो जाएगा यह आपका, ठीक, 32.5 आपका आजाएगा समांतर माध्य, आपको तरीका केवल जानना है, समांतर माध्य ग्याद करते हैं, तो आपका सुत्र है समांतर माध्य ग्याद क हैं तो और आपको समझ आगया होगा ज्यादा बात है ना आया होगा कुछ कम आया होगा तो रिफ्सकर पिर से आप देख सकते हैं सको सब electr error सबसे सरल है को एक Ya second निकालने दिखिर पूरे मान निकल तुम लीजिए जो कोश्चन आपको मैं लिखवाया है अए हम यहां मिटा करें इसी की माधिका चुका है मतलब होता है मतलब होता है मध्याप स्वाधिका के हम चोटे से में माधिका कैसे गयाद करते थे n by 2 plus 1 लिख देते थे मतलब n बट्टा 2 धन 1 ठीक इन बट्टा 2 धन 1 plus 1 लिख देते थे ठीक तो ऐसे ग्याद करते थे लेकिन अभी हम कैसे क्याद करेंगे कि यह थोड़ा हाड है तो देखिए कैसे ग्याद करेंगे माधिका के लिए आपको एक सूत्र होता है सूत्र आपको इसको आपको याद रखना होगा माधिका बराबर होता है यहाँ वन मत समझेगा इसको यह आपका एल है इसमाल एल ठीक आपका होता है एल प्लस एन बैट टू माइनस सी एफ अपान एफ गुड़ा एच इसमें क्या-क्या होता है और सब अभी आपको जब यह कोर्चन हल करूंगा तो सब आपको पता चल जाएगा देखिए आपको कोर्चन इसको मैं यहीं साड़ करना है एक कोश्चन के दो चीज को हम लिख लिए वर गंतराल बारमबरता अब आपको यहां लिखना है संचै बारमबरता क्या होता है तो इसको सबसे पहले यहां लिख दीजिए फर्ष्ट में जो है उसको यहां लिख दीजिए उसके बाद इसके यहां क्या लिखना है नीचे में इन दोनों को जोड़ दीजिए इन दोनों को जोड़ने पर कितना आएगा आपका चार किछया जोड़ें sitting अब आपको इसमें इन दोनों के जोड़के बाद है और इसके साथ इसको जोड़को इसके साथ जोड़के om लिखना है 27 रे방ं एक तो ब्रटीर के बाद इसको लिखने के लिए इसको जूरेंगे 27 3 फिर तो आपके 30 के बाद आपके 30 फिर नीचे उनके नीचे जोड़ देना है तरहरा दक्तिक का? सबसे नीचे का पद होता है सबसे नीचे का पद मतलब जो भी आपका यह देखिए अब हमारा एन का मान ना होता है। यह आपके संचयी बारम बरता का लास्टंग जो आता है। तो एन है क्या हो गया आपका एन बराबर 32 ठीक मतलब संचाई बारंबरता संचाई बारंबरता बारंबरता आपका संचाई बारंबरता अंतीम को स्टक में लिख सकते हैं अंतीम अंतीम संचाई बारंबरता आपका है 32 ठीक एन आपके यह हो गए अब आपको क्या ग्याद करन यहां से आपको चेक करना है कि माधिका किस वर्गंतराल में हो सकती है इस वर्गंतराल का मतलब क्या है जीरो से दस तक की चार संख्या हैं दस से वर्गंतराल का मतलब अब हमको ग्यात करना है इसका मतलब है संख्या बारंवड़ता देखेंगे संख्या बारंवड़ता 16 से आगे किस में है तो dit गें है यह आपके 16 से पिर यह 16 से उलच से अधिक है क्या है सोल से अधिक है क्या है 20 एजिए तो आपका माधिका वर्ग क्या होगा ठीक यहां माधिका वर्ग अंतराल जो इसके सीध में यहां जो वर्ग अंतराल होगा है कितने नमबर पर है एक दो तीन तिसरे नमबर पर है आपका तो माधिका वर्ग यहां से तिसरे नमबर पर आएगा मतलब एक दो तीन ठीक एक दो कि माधिका वर्ग जो है 20-30 में है हम कियों लिखे इसको ध्यान से देख़ें यहां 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 से अधिक कौन सा है सबसे पहले वह भी सबसे पहले सुल्ला से अधिक तो यहां से गीनो एक दो तीन तीसरे नंबर प्याइब का माधिका वर्ग में है अब आपने को माधिका वर्ग पता चल गया अब हम इस सूत्र में मान रखेंगे तो देखिए इस सूत्र में क्या होता है ठीक एल का मान क्या होता है आप एल मतलब होता है नीम नसीमा किसकी नीम नसीमा माधिका वर्ग की नीम नसीमा आप इन मानों को अच्छे से लिख सकते हैं लिफना चाहें तो L मतलब होता है माधिका वर्ग की निमनसीमा, क्या होता है, L मतलब माधिका वर्ग की निमनसीमा, L मतलब आपका होता है संचाई बारंबरता का अंतिमंग, C F आपका होता है संचाई बारंबरता, मतलब माधिका वर्ग के ठीक पहले की संचाई बारंबरता, क्या होता है, माधि तहजेँने के लिए आपको बोल रहा हूं उसके बाद की आपके निकलेraits चोटा है आपको Cities कि निमनसीमा माधिका वर्ग ए है आपका माधिकाव यह मतलब मांधीका वर्ग के ठीक पहले की संचाई बारंबरता माधिका वर्ग कोन सा है आपका 20 से 30 20 से 30 मतलब यह आपका माधिका वर्ग में है संचाई बारंबरता माधिका वर्ग की संचाई बारंबरता 20 है है तो माधिका वर्ग के ठीक पहले की संचाई बारंबरता ठीक माधिका वर्ग के ठीक पहले की संचाई बारंबरता यहां से भी देख सकते हैं माधिका वर्ग के ठीक पहले की संचाई बारंबरता मतलब 20 से 30 माधिका वर्ग है तो इससे पहले आपका 10 से 20 है तो 10 से 20 की संचाई बारंबरता कितनी है तो यहां देखिए आपका 10 कितनी ह सकते हैं देखिए माधिका वर्ग से ठीक पहले जो वर्ग अंतराल है उसकी संचाई बारंबर्था देखना है तो उसकी संचाई बारंबर्था दस है तो यहां कोई भी वर्ग अंतराल में उनका अंतर कितना कितना है जैसे देखेए dole कि इस में दर और कि इसमाले चनी कितना निकल जाएगा जाएगा है क्या किंहीं हुप ओर आपए में दूसरी संख्या से पहली संख्या इक हटाए को अ से बीर भाद对क्ठेनर तो ह से पहली संख्या मान को रखते हैं इसके लिए मैं इसको यहां से मिटा रहा हूं ठीक तो देखे हम कैसे गयाद कर रहा हुआ हमान हमारा निकल गया हम रहते हैं तो देखिए मा धी का बराबर क्या जाएगा आपका माधिका बराबर कि कमांद कितना है मलल ल किमां हम देखें तो 20 तोôi ग्लस उसके बाद यह बड़ा खुमांद कितना मैंने निकला है झाय ईन ऐसा कमांद 16े विद्ष माइन सीफश पामांद कितना निकला 10 तो 17 हम देखें march कितना है आपका 10 तो 10 रख दिए उसके बाद आपका कुष्टक बंद कर दिए उसके बाद गूरा में आपका कितना है 10 बस सुत्र आप याद रखिए तो रत्मान आपका निकल जाएगा अब हम यहां से देखें तो देखिए क्या हो गया तो 20 प्लस सुल्लह में 10 घताए चाय आपका शै बटा 10 गूरा में आपका 10 हो गया यहां तो दस दस आपके कैंसिल हो गए उपर नीचे 10 दस सी नपने कितने बचे 20 प्लस 6 मतलब 20 दान 6 इतने हो गये 26 इतने हो गये 26 तो यह आपका माधिका हो गया या आपका क्या हुआ मद्धिका मतलब यह इंसर है आपके शही आयाइप नहीं आप अंदाज भी सकते हैं कैसे आंदाज सकते हैं मतलब आपका इंसर गलत आया है सही इसकी आप संभावना व्यक्ट कर सकते हैं संदिखे हमने क्या देखा था माधिका वर्ग हो comes 23 माधिका वर्ग 23 मतलब मरा एंसर सही क्योंकि 21- Tour Евan यह माधिका हो जाएगा तो इस टाइप से आपको माधिका लाज शुत्रा किताब का देखिये चुछ बन जाएगा उसी प्रकार कर शुत्र के भी याद रखिए रहरे कोश्चन बन जाएंगे यह था हमारा आपका माध्य क्या और समांतर माध्य अब हम देखेंगे बहुलग के बारे में अच्छे तो बहुलग का सुत्र भी आपको मैं वता देता हूं कि बहुलग का सुत्र क्या होता है बहुलक बहुलक ज्याद करने का आपका सुत्र होता है small l plus small l plus उसके बाद आपका होता है f1 minus f0 f1 minus f0 upon 2 f1 minus f0 minus f2 यह आपके कोस्ट अप हो गए गुड़ा h l plus f1 minus f0 बट्टा 2 f1 minus f0 minus f2 गुड़ा h यह होता है बहुलक ज्याद करने का सुत्र हमें एक उदाहर देखते हैं तब तका सुत्र नोट कर सकते हैं ठिक निम्ना जो अभी उदाहर लिखा था मैं उसी को लिख दे रहा हूँ आपका साड़ी का बहुलक ज्याद किजिए यहां आपका वर गंतराल दे दिया रहेगा वर्गंतराल उतके बाद आपके बारम बढ़ता रहेंगे वर्गंतराल के बाद आपके बारम बढ़ता है यह आपके question में रहेंगे कितना 0 से 10 0 से 10 में आपका कितना था 4 सायद 4 ही था नई भी होगा तो हम इसका अलग से निकाल लेंगे 10 से 20 तक में कितना था, 6, 20 से 30 तक में आपका कितना था, 10, 20 से 30 तक में आपके 10, 30 से 40 तक में आपके कितने थे, 7, 40 से 50 तक में कितने हैं थे, 3, उसके बाद आपके 50 से 60, 50 से 60, इसमें कितने थे आपके 2, तो देखिए, यह था आपका question, यह आपका question है, यह आपका question है, निम्म जाद कीजिए वरगंतरा 0-10 में 12 बड़ता चार है 10-20 में 6 है 20-30 में 10 है 30-40 में 7 40-50 में 3 है 50-70 में 2 है अब हम इसका बहुलक ज्याद करना हैं को तो कैसे ज्याद करेंगे तो सबसे पहले आप क्या करेंगे हल लिखेंगे हैं आपका हल मतलब उसके बाद बहुलक चूर की बहुलक का सुत्र होता है अब हम क्या करेंगे बहुलक मतलब मैं आपको क्या बताए लग तो बारंबरता का मतलब मैं आपको बताया कि 0-10 4 का मतलब है कि 0-10 4 बार आया है क्या है 0-10 4 बार आया है तो देखिए सबसे ज्यादा बार करनाया है कर से देखेंगे मतलब सबसे ज्यादा बारंबरता किसकी है सबसे ज्यादा बारंबरता किसकी है तो यहां से देखिए है तो सबसे ज्यादा बारंबरता किसकी है सबसे बड़ा उंक मतलब कुन सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा या फिस सबसे अधिक बारम बढ़ता है जो की अब देखिए दस जो है एक इस वर्ग में है ठीक तो एक दो तीन तीसरे नंबर पर है क्योंकि मैं लाइन से नहीं लिखा हूं तो आपको मिश्टेक होगा आप नंबर गिन लिजिए एक दो तीन एक दो तीन एक दो तीन एक दो तीन ठीक मतलब बीश से तीस एक दो तीन तीसरे नंबर पर क्या है बीश से तीस तो आपका दस बारम बढ़ता किस लाइन में है मतलब किस के सिधाई में है बीश से तीस के सिधाई में तो आपका सबसे अधिक बारम बढ़ता दस है जो की वर् वीस्टिस में है आप कैसे लिखना है निकों बस समझाघें लीख यहाएगा आपको बोला कि बहुलक का मतलबोता है अधिक अभी सब्सक्षाइब जीन का मतलब होता है सीना किसकी निक्राइब गत्राइब वर्ग साल की निम्नेसी मा तो क्या हो जाएगा यहां 20 क schaffen बीस या सबढ़ 때는 मांण अपका 20 जाएगा आगे हम बात करें दा कि यह पर्फोण आपका क्या होता है इंग इस सब का मानख सकते हैं कापी में मैं बोल दे रहा हुं मतलब होता है बहुलग गंतराल की निम नसीमा यह मतलब वर्ग अंतराल की निमनसीमा F1 होता है आपका बहुलक वर्ग की आउरिती क्या होता है F1 बहुलक वर्ग की आउरिती F0 आपका होता है बहुलक वर्ग के ठीक पहले की आउरिती क्या होता है बहुलक वर्ग के ठीक पहले की आउरिती यह जीरो होता है उसके बाद आपकर क्या है एप फ़ени बता दिया जीरो बता दिया अब एप टू रुकाइब डिरय थीक- continu Up कि थीक बाद किया अउडिता आप की होती है एक उसके देच के यह थे होता है एक ही चोता है कि थीक तो अब हम देखते हैं यह क्या होता है आप, तो आपके 40 की दस हैं, ठीक, वहलक क्या वर्ता, आपकी 10 है, धैच थीच, अब हो मतलब क्या होता है आ πके ठीक पहले की बारमबर्था तो है 20े मंगा 10 जिरु यह इसकी बारम बरता कितनी है तो च्छैंडी कि झात्य है ज्यक्ते हैं इसके पहले की वर्ग यह है इसकी बारम बरता च्छैंड है कि झाई सैसे दो तो 246 हो जाएगा आगे हम बात करें क्या है बहुलक वर्ग के ठीकкую बाद की बारमबरता है आपके नीचे घब को साथ है बाइनी साथ है इपकी कि थीक नीचे की बारंबता मैं सिब्सक्राइब के इच हम कैसे निकालते हैं दूसरी किशी वर्गंतराल को पहली संख्या से से घटाने पर उसका दो से भाग दे देते हैं तो जो मानाता है ठीक वह अंतराल आपका नहीं मतलब दूसरी संख्या में से पहली संख्या को घटाते हैं तो आपका वर्ग माप निकलता है जैसे हमाई आपको बताया था कि 0 से 10 है तो इसको आप 10-0 कर दीजिए तो कितना आया आपका दस था रग्मा किसी भी वर्ण कर दूसरी संख्या को पहली संख्या से खटाने पर प्रत हो जाता है तो personnes अको हमको सुत्र के सारे मान पता चल गए अब सारे मानों को हम सुत्र में रखेंगे और सुत्र में रखने से डारेक्ट आपका बहुलक ग्यात हो जाएगा तो उसके लिए मेरे मिटाना पड़ेगा क्योंकि जगह नहीं है तो इसको आप उतार लिए होंगे नहीं उतारे होंगा त अब हम देखते हैं देखिए आप हम मानोख रख देते हैं यहां सुत्र में बहुलक बहुलक बराबर अब हम रख दे रहे हैं एल कमांड क्या है आपका एल कमांड यहां लिखा हुआ है 20 आपका 20 10 प्लस प्लस मतलब hai दो लोगुडर स मैनस श्यूर कमांड कितना लिखा हुआ है चाहे 9 साथ तक उक कितना है आपका जेशल्यौण हुआ है आपका ब्लस किरेख और कमांड श्यूरा और है हम इसके बाद इसको ग्याते हैं तो 20 प्लस अब इसको अम्हल कर लेते हैं 10 में 6 आपका 4 हो गया 10 में 6 आपके 4 हो गए आगे 10 तुना 20 हो गए ठीक 20 उसके बाद 7 और 6 माइनस 7 माइनस 7 जोड़े तो माइनस 13 माइनस 6 माइनस 7 माइनस 13 उसके बाद आपके हो गए 10 अब हम देखें तो देखिए 20 प्लस आपके हो गए चार बटा साथ ठीक अब हम कोश्टक खटा सकते हैं कोई जवरी नहीं है चार बटा साथ गुड़ा दस आपके हो गया ठीक चार बटा साथ गुड़ा दस तो यहां हम इन दोनों का गुड़ा कर देते हैं अब मैं यहां लिख रहा हूं है ठीक तो देखें यहां क्या है बीस चार बटा साथ गुड़ा दस तो चार दस चार को चालिस बटा साथ आपका कितना हो गया 20 प्लस 40 बटा साथ 40 अब इसको हम भाग देंगे कितना एगा 20 प्लस देखे 7 35 इसको आप भाग दे सकते हैं जैसे भी आपको कट दें आता हो ठीक इस टाइप से आपके सम्थिंग आएंगे तो इन दोनों को भाग देंगे तो इसके बाद आपके इन दोनों को जोड़ देंगे तो आपके निकल जाएंगे इस टाइप से आपको बहुलग करना है किसी भी संख्या के बहुलग करने को बोलेगा तो इस टाइप करना है मात्र आपको सुत्र याद रखना है सूत्र और भूभ सभूर झाल सबमनें होगा उसके ऊछे कोश्चन को आपके मांतर Hmm यही प्रकार से अपका कोश्चन नहीं होता है चांस कम रहता है खकिन तो इसी ताइप त्वाल में रखना उसके बाद आपको मान रखते जाना है जिससे आपका ममान उतार जाएगा तो इसको प्यूस करके सकते हैं अच्छे से पार देखिए कि आपको थोड़ा बता देता हूं जैसे अभी मैं क्या बोला आपको कि निम्र की साड़ी की माधिका ग्याद किजिए समंतर माधिक ग्याद किजिए अब यह यह भी बोल सकता है आपका कि 2011 की जनगर्णा की अनुसार ठीक ना 2011 की जनगर्णा की अनुसार दस राजियों में महिलाओं की संख्या इस प्रकार है क्या बोल देगा कि 2011 की जनगर्णा की अनुसार ठीक ना दस राजियों में महिलाओं की संख्या इस प्रकार है बोल देगा पहले राजियों में 15 दूसरे में आपके 30 तीसरे में आपके 45 यहां निकाले एंस के बाद आपको क्या हो जाएगा ये क्या हो जाएगा थिक भारमभर्त उसके बाद आपको जैसे हम समालतर माध्य का शुत्र क्या था the verlier और में दोनों सामेशन लगा था थीछ सामेशन नेस경िस-अ इसे आप इनका बारंबरता का योग आप निकाल लीजिए जितना भी आई उसको आपका मान निकल जाएगा तो आपके कोश्चन किसी भी टाइब के आ सकते हैं कि वहला आपको कोश्चनों को समझने के जबुदत है अपने बूक अपना बूक उठाई किताब उसमें उसे तीन चार कोश्चन आप फल कर लेजिए तीन चार परसन फिर आपका रिवीजन अर्रेड़ी हो जाएगा मतलब सुतर में आपको मान रखना है आपको खुद ही समझा जाएगा ठिक यह थी हमारे तीन टोपिक आज के जो इहीं तीनों टोपिक से आपके बोड़ इ धन्यवाद थैंक्स फूर वाचिंग जय हीं जय भारत चल्द मिलेंगे बखले वीडियो में